टर्म्स है और एन की वैल्यू बता दो, ठीक है। तो ध्यान से अगर देखो तो ऊपर भी एक एपी है और नीचे भी एक एपी है और बीच में क्या है, प्लस का साइन है। इसका मतलब ऐड करना है, ऐड करने का मतलब होता है सम करना है, और सम का फॉर्मूला क्या होता है, N by two, two A plus N minus one into D. यही तो होता है सम का फॉर्मूला, बताइए जरा, इतना तो आपको पता ही है, इतना तो पता ही है कि ये सम का फॉर्मूला है, यस और नो, यस और नो, सम का फॉर्मूला तो पता ही है आप लोगों को, ठीक है। तो चलो जरा इसको लगा दो, ठीक है। अच्छा जी, तो जरा फॉर्मूला लगाते हैं ऊपर और नीचे। तो देखो हमारे पास है टू प्लस का फाइव प्लस का एट प्लस का dot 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 N terms, ठीक है, एन टर्म्स अपॉन नीचे क्या है, seven plus eleven plus fifteen plus dot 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 N terms, ठीक है। और यहाँ पे प्लस ना लगा के मतलब एन टर्म्स लिखना है, ठीक है। और यहाँ पे एन टर्म्स यहाँ पे भी हैं, और ये है twenty three upon thirty five के बराबर, ऐसा दे रखा है। तो चलिए अब ये ऊपर जो है ना, ये वाला फॉर्मूला लगाने जा रहा हूं मैं, एन बाई टू ऊपर लगा रहा हूं, एन बाई टू ब्रैकेट, फिर कितना है टू इंटू ए, तो two into A first term कितना है इधर टू है, एन माइनस वन, फिर आता है डिफरेंस, तो ऊपर वाली सीरीज में डिफरेंस कितना है, थ्री का डिफरेंस है, अपॉन नीचे भी N by two, two into A, A कितना है seven, N minus one, difference कितना है फोर है, बराबर का twenty three upon thirty five. अब एन बाई टू से एन बाई टू उड़ा दो, कैंसिल कर दो। अब देखो क्या क्या बच गया और क्या क्या आंसर आ रहा है। देखो ये टू टू जब फोर हो गया, प्लस थ्री का अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एन माइनस का थ्री आएगा, ये सेवन टू जब फोर्टीन हो गया और ये फोर एन माइनस का फोर आएगा, बराबर twenty three upon thirty five. तो ये थ्री एन प्लस का वन आएगा, ये फोर एन, देखो वन हो गया ना प्लस का, और फोर्टीन माइनस फोर प्लस का टेन आएगा, बराबर twenty three upon thirty five आएगा, twenty three upon thirty five. अब जरा यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, क्या कर लो, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे थ्री एन प्लस वन के साथ मल्टीप्लाई कर लीजिए किसको, थर्टी फाइव के साथ, और ट्वेंटी थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर लीजिए फोर एन प्लस टेन को, ठीक है, और सॉल्व कर लीजिए इसको। चलो करते हैं सॉल्व। थर्टी फाइव का थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, एक सौ पांच, तो one zero five N plus का थर्टी फाइव बराबर ट्वेंटी थ्री का इसमें फोर में करेंगे तो twelve, one carry ninety two N plus two thirty, तो 105n माइनस का 92n equal to 230 minus का 35, यानी ये आएगा 195 और यहां से आएगा कितना, ये आएगा 13, 13n। तो n आ जाएगा कितना, n आ जाएगा 195 अपॉन 13, 13 वन जा 13, 6 कैरी, क्या 15 आ रहा है क्या, 13 फिफ्थ जा 65 होता है, तो क्या n बराबर 15 आ जाएगा, क्या n बराबर 15 आ रहा है? बी पार्ट जरा चेक करना, क्या सारे बच्चों का बी पार्ट आ रहा है, 58%, 68%, 60% बच्चों का बी पार्ट आया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर जो है वो 15 के बराबर आया है, किसके बराबर, 15 के बराबर आया है। मैं फिर से एक बार समझा देता हूं आपको बेटा। देखो यहाँ पे भी प्लस का साइन लगा हुआ है और एन टर्म्स हैं, तो सम ऑफ एन टर्म्स का फॉर्मूला क्या होता है, अगर मैं सम ऑफ एन टर्म्स की बात करूं तो इसका फॉर्मूला है एन बाई टू ब्रैकेट में two a plus n minus one into d. ऐसे यहाँ पे नीचे मैंने सम का फॉर्मूला लगा दिया एन बाई टू ब्रैकेट में two a plus n minus one into d, जो भी ए और डी था वो पुट कर दिया, जैसे ऊपर वाले में ए था 2, डिफरेंस था 3, नीचे वाले में 7 था, डिफरेंस था 4। सॉल्व करा क्रॉस मल्टीप्लाई करके एन की वैल्यू मिल गई 15, ठीक है। क्लियर, क्लियर समझ में आई बात? तो बहुत।